नमस्कार दोस्तों, विदान दैजुकेर से मैं विजेता बटनागर आज आपके सामने शहीदी सप्था की कहाने लेकर उपस्थित हूं। गुरु गोविन सिंग जी सिख समुदाय के विकास में बहुत ही बड़े एक गुरु माने जाते हैं। इन्होंने सिखों के लिए एक सैने लोका चार के शुरुवात की, जिसमें सिख पुरुषों को हर समय तलवार रखने के लिए कहा गया। गुरु गोविन सिंग जी जिनके पिता गुरु तेख बहादुर जी और माता गुजरी के एक मात्र कुत्र थे और इनका जन्म 22 दिसंबर 1666 को पटना साहिब में हुआ था। गुरु गोविन सिंग जी सिखों के दस्वें गुरु माने जाते थे। गुरु गोविन सिंग जी के परिवार की शहादत को आज भी इतिहास की सबसे बड़ी शहादत माना जाता है। धर्म व आम जनकी रक्षा के लिए जो शहादत दी गई ऐसे शहादत आज तक कभी सुनने को नहीं मिली। शहादत जो की सिख परिवार ने दी। शद्दावान सिख नानक शाही कैलेंडर के अनुसार 20 दिसंबर से लेकर के 27 दिसंबर तक शहीदी सपता मनाय जाता है। और इन दिनों गुरु द्वारे से लेकर के घरों तक कीरतन पाट किया जाता है। 21 दिसंबर 1704 में मुगलों ने जब अचानक आननपुर साहीब के किले पर हमला कर दिया। तब गुरु जी ने सिक्खों के साथ आननपुर साहीब को तुरन छोड़ दिया और वो वहाँ से निकल पड़े। ठीक 21 दिसंबर को जब सभी लोग सर्सा निदी को पार कर रहे थे। तब पानी का बहाओ इतना तेज था कि उनका पूरा परिवार ही बिछड गया। और बिछडने के बाद गुरु दीव वह दो बड़े साहीब जादे। बाबा अजीस सिंग और बाबा जुजार सिंग जी चमकौर पहुँच गये। और वहीं माता गुजरी और दोनों छोटे साहीब जादे बाबा जुरावर सिंग और बाबा फते सिंग वो अपनी माता के साथ सेवक गंगु सिंग जी के साथ अन्य सिखों के साथ अलग हो गये। बाद में गंगु साहाब इन सभी को अपने घर ले गए लेकिन गंगु साहाब ने वजीर साहाब को उनकी जानकारी दी जिसके बाद वजीर खान ने माता गुजरी और दोनों छोटे साहीब जादों को गिरफतार कर लिया। 22 दिसंबर चमकौर की लड़ाई हुई जिसमें सिख्व मुगल सामने आमने थे। सिख्व कम थे। इसलिए मुगलों का होसला बहुत जादा बड़ा हुआ था लेकिन सिख्वों ने कम होकर के भी गुरुदेव के बताय हुए होसले को रखा और उन्होंने डट कर उस चलता रहा, दोनों बड़े साहिबजादे इस युद्ध में उत्रे और वीर्ता के प्रदर्शन किया और अंत में वो भी शहीद हो गये। और आप यहां से निकलें तब गुरुदेव को मजबूरन वहां से निकलना पड़ा और वहां पर जो सिख मैदान में लड़ाई कर रहे थे वो उनके वहां से जाने के बाद शहीद हो गये। शहीद हो चुकी है तब वह वहां चमकौर जाकर के पहुँची उनका अंतिम संसकार करने के लिए क्योंकि अंतिम संसकार करना ज़रूरी था। लेकिर मुगल ऐसा नहीं चाहते थे वो चाहते थे कि उनको चील खवे खाएं लेकिन बीवी हर शरनकौर ऐसा नहीं चाहती थी और वो तुरंट चमकौर पहुँची और उन्होंने अपना काम शुरू कर दिया। उन्होंने सभी सिखों को इखटा किया और उनका अंतिम संसकार करना शुरू किया। जैसे ही वजीर खान को ये सूचना मिली कि इस तरह से हो रहा है तो वो वहाँ पहुचे और उन्होंने उसी अगनी में हर शरनकौर को डाल दिया। और वहीं पर हर शरनकौर भी शहीद हो गई। 26 दिसंबर को सरहंद के नवाज वजीर खान ने माता गुजरी और छोटे साहिबजादों को जुरावर सिंग और बाबा फात्य सिंग को ठंडा बुर्ज के नीचे खुले आसमान में कैत कर दिया। और दोनों को बहुत ही मजबूर किया कि वो अपना धर्म परिवर्तन करें। नहीं करेंगे। इसके बाद 27 दिसंबर को माता ने उनको तयार करके वापस से कचहरी बेजा और वहाँ पर जाने के बाद उन्होंने फिर से अपनी वही बात दोराई कि हम अपना धर्म परिवर्तन नहीं करेंगे। उन्हें बहुत मजबूर किया गया मुगलों द्वारा लेकिन वो अपनी जिस से टस से मस नहीं हुए। इस पर उन्होंने अपने जैकारे लगाना शुरू किया कि जो बोले सोनी हाल सत्च्रियकाल इस पर वजीर खांतिल मिला उठा और उसने तुरंद आदेश दिया और उन दोनों साहिबजादों को दिवार में चुनवा दिया गया। जब ये खबर माता गुजरी को मिली तो उनसे रहा ना गया वो अपने दोनों पौत्रों की मौत को बर्दाश नहीं कर पाई और उन्होंने अपने प्रांट त्याग दिये। इस तरह से इस पूरे परिवार की शहादत को देख करके सभी की आँखें नम हो गई और इसलिए उनकी शहादत को आज भी 21 दिसंबर से लेकर 27 दिसंबर तक याद किया जाता है और शद्धावान सिक्ख जो हैं वो उनकी शहादत में कोई भी खुशिया नहीं मनाते हैं इन अपने गुरुदेव को याद करते हैं उनकी शहादत को नमन करते हुए मैं विजेता बटनागर अब आपसे इजाज़त चाहते हूं नमिश्कार